Welcome to our swing trading analysis video. इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले कुछ ऐसे स्टॉक का जिन स्टॉक के अंदर रिसेंटली हमको breakout देखने को मिल सकता है और अगले हफ्ते के लिए हम स्टॉक के अंदर ट्रेड्स के लिए प्लान कर सकते हैं। और दोस्तों अगर इसमें शॉर्ट टर्म में अगर तेजी होती है तो हमको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी मार्केट बनाकर दे सकता है। तो कंप्लीट एनालिसिस करेंगे तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। एंड दोस्तों अगर आप ये जानना चाहते हो कि मैंने अपने पोर्टफोलियो के अंदर कौन से स्टॉक के अंदर एग्जैक्टली इन्वेस्ट करके रखा है और सेम स्टॉक का आप अगर प्रीमियम एनालिसिस चाहते हो तो इस वीडियो के बीच में उसके बारे में मैं डिटेल में बात करने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट देखिए। सो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की करते हैं हम शुरुआत। सबसे पहले स्टॉक की बात की जाए तो एल्केन लेबोरेटरीज अपनी वॉच लिस्ट के अंदर आप ऐड कर सकते हो, नाम यहाँ पर चेक कर सकते हो एल्केन लेबोरेटरीज, ठीक है, इसको ऐड कीजिए। एंड अब हम बात कर लेते हैं इसके एनालिसिस की। यहाँ पर अगर स्टॉक में देखा जाए तो पिछले कुछ दिनों से देखोगे तो ओवरऑल ओवरऑल मार्केट में गिरावट थी जिसकी वजह से सारे स्टॉक गिरे, वो तो हमको पता ही है। इसके अलावा इस सेक्टर में भी काफ़ी अच्छा करेक्शन हुआ और अभी ओवरऑल इस सेक्टर के जितने स्टॉक है सारे स्टॉक परफॉर्म करना शुरू कर चुके हैं। उसमें से एक स्टॉक मुझे अभी दिख रहा है फार्मा सेक्टर में, इस स्टॉक में एल्केन लेबोरेटरीज काफ़ी अच्छे लेवल पर हमको दिख रहा है। लास्ट टाइम अगर मैं बात करूँ जो ऑल टाइम हाई इसका ये ब्रेक हुआ था, यहाँ से तेजी हुई थी, दोबारा रीटेस्ट पे आया मार्केट एक अच्छे लेवल पर दिख रहा है, जहाँ पर हमारा जो स्टॉप लॉस है बहुत ही छोटे स्टॉप लॉस के साथ हम स्टॉक के अंदर काम कर सकते हैं, ठीक है। एंड अगर ये स्टॉक परफॉर्म करना शुरू करता है तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको स्टॉक दे सकता है। एंड सिंपली ये रहेगा, देखो इसमें इस हफ्ते की कैंडल अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं एक हैमर कैंडल बनती हुई नजर आई है, अगेन एक पॉजिटिव साइन है। तो सिंपल रहेगा, इसी हफ्ते का अगर ये हाई ब्रेक करके निकलता है तो हमारी यहाँ पर एंट्री यहाँ पर लगभग एक्टिवेट हो जाएगी स्टॉक के अंदर। और मैक्सिमम जो हम लेके चल रहे हैं इसमें रजिस्टेंस में नेक्स्ट जो रजिस्टेंस पॉइंट रहने वाला है वो है इसका छः हज़ार लगभग 400 से 450 की रेंज, ठीक है। ये लेवल क्रॉस करेगा तो स्टॉक में एक और शानदार मोमेंटम को देखने को मिलेगा, जो उसके बाद जो मुझे लगता है कि नेक्स्ट यहाँ पर स्टॉक में तेजी हो सकती है वो लगभग हमको दिख रहा है कि लगभग 7000 तक स्टॉक जो है जाने का पोटेंशियल रखता है। तो कहीं ना कहीं बीस से लगभग 20 से 22% का यहाँ पर हम एक्सपेक्टेड मोमेंटम हम प्लान कर रहे हैं स्टॉक के अंदर with the very small stop loss, पाँच से छः, छः से सात परसेंट का लगभग स्टॉप लॉस लेके हम इसमें प्लान कर रहे हैं, ठीक है। तो पहला स्टॉक क्लियर है, बहुत ही सिंपल है और बहुत ही शानदार लेवल पर स्टॉक हमको नजर आ रहा है, तो इसको आप रेगुलर ट्रैक कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक की बात की जाए, इस स्टॉक की मैं बात करूँ, स्टॉक का नाम आप चेक कर सकते हो सन, सन टीवी नेटवर्क, ठीक है। स्टॉक को मैं काफ़ी लंबे समय से ट्रैक कर रहा था, इसका एनालिसिस मैंने यूट्यूब पे वैसे डिटेल में अपलोड कर दिया है, पहले काफ़ी समय पहले अपलोड किया था, तो आपने नहीं देखा है तो वो भी जरूर चेक कीजिएगा, ठीक है। फिलहाल दोबारा अगर देखें स्टॉक में मैंने लास्ट टाइम जो एनालिसिस किया था, पहले मैं एनालिसिस समझा देता हूँ कि एग्जैक्टली मैंने एनालिसिस के अंदर बताया क्या था, ठीक है। स्टॉक मैंने बताया था कि स्टॉक में जब यहाँ से गिरावट हो रही तब मैंने बताया था कि एग्जैक्टली ये 735 से लगाकर लगभग ये रेंज है, ठीक है। ये जो जोन मैंने बना के दिया है एग्जैक्टली ये जोन, इस जोन के अंदर प्राइस आएगी और फिर डिसाइड होगा मार्केट के अंदर कि स्टॉक को कहाँ पर जाना है। यहाँ से अगर ये प्राइस होल्ड नहीं करेगा तो स्टॉक में गिरावट होगी, अदरवाइज ये होल्ड करेगा तो यहाँ से स्टॉक में एक रिकवरी हमको देखने को मिल सकती है, ठीक है। प्राइस यहाँ पर आई एंड उसके बाद ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन ब्रेक करके नीचे सस्टेन नहीं कर पाया, इमीडिएट तौर पर रिकवरी हमको देखने को मिली। तो सिंपल चीज़ है, अगर ये रिकवरी करने के बाद अगर कंटिन्यू करता है तो एक मोमेंटम हमको अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है और स्टॉक देखें कहीं ना कहीं अच्छे करेक्शन के बाद अच्छी प्राइस पर हमको देखने को मिल रहा है with the small stop loss. छोटे स्टॉप लॉस के साथ हमारा स्टॉक के अंदर काम हो सकता है, ठीक है। तो सिंपल चीज़ है, यहाँ पर ये वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है, इसको और छोटा कर लेते हैं, डेली टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं ताकि और डिटेल में हम अच्छी कैंडल्स के साथ इसको देख पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमको सिंपली कैच देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर ये है कि अगर ये प्राइस इस जोन को पार करती है, लगभग 775 का राउंड लेवल नंबर लेके चले, अगर 773 से 75 का लेवल ब्रेक करके निकल रही है प्राइस, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर कहीं ना कहीं हमारा जो है breakout देखने को मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम चीज़ें प्लान कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल चीज़ है। और यहाँ से अगर स्टॉक में तेज़ी होना शुरू करता है तो स्टॉक कहीं ना कहीं यहाँ से एक अच्छे लेवल तक जा सकता है। तो मेजरली मुझे जो लगता है कि स्टॉक में जो पहला रजिस्टेंस देखने को मिलेगा वो 915 की रेंज में हमको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। और ये लेवल अगर ये पार करके निकल जाता है तो कहीं ना कहीं फिर आने वाले टाइम पर हमको जो दिख रहा है वो थाउजेंड एक हज़ार तीस के आसपास का लेवल हमको ये दिखाई देता है, यहाँ तक स्टॉक जो जाने का पोटेंशियल रखता है, ठीक है। तो फर्स्ट रजिस्टेंस मैंने बता दिया ये वाला, एंड सेकेंड रजिस्टेंस होगा ये, तो लगभग 30 से 32% का यहाँ पर हम एक्सपेक्टेड हम प्लान कर सकते हैं एनालिसिस के हिसाब से, इतना टारगेट मार्केट हमको दे, इस तरीके से हम प्लान करें, ठीक है। With the very small stop loss, बिना स्टॉप लॉस के साथ मार्केट में तो काम करना ही है, करना ही नहीं है। अगर हम ट्रेडिंग करते हैं तो ऑब्वियस बात है या तो स्टॉप लॉस लेना या टारगेट लेना, सिंपल चीज़ है। तो अगर मान लीजिए यहाँ से ब्रेक करके नीचे आता है, अगर इस लेवल को क्रॉस कर रहा है 700 का लेवल, तो कहीं ना कहीं हम अपना स्टॉप लॉस ले सकते हैं। ये मेजर स्टॉप लॉस रहेगा, इसके नीचे फिर हमको ट्रेड को होल्ड करने की जरूरत नहीं होती है जनरली, ठीक है। ये मैं अपने लिए बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए तीसरे स्टॉक पर बात करने से पहले दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दोस्तों आप जो है मेरे एनालिसिस को एवरीडे किस तरीके से फॉलो कर सकते हो। मेरा जो मैं अपने पोर्टफोलियो में जिस तरीके के स्टॉक को लेता हूँ वो स्टॉक अगर आप भी जानना चाहते हो, उन स्टॉक का प्रीमियम एनालिसिस चाहते हो, मेरा पोर्टफोलियो आप अगर देखना चाहते हो, ट्रैक करना चाहते हो, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। दोस्तों हमने रिसेंटली हमारी एप्लीकेशन लॉन्च की है, ट्रेडिंग टॉक्स नाम की, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। इसके अलावा हमारी वेबसाइट यहाँ पर वेबसाइट भी हमने रिसेंटली लॉन्च की है। तो वेबसाइट पे आप सिंपली आइएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी एप्लीकेशन और वेबसाइट दोनों के लिंक मिल जाएगी, तो आप एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं हमारी, डायरेक्टली वेबसाइट पे भी आ सकते हैं। अगर वेबसाइट पे अगर आते हैं तो सिंपल यहाँ पर आइएगा एंड यहाँ पर आपको दिखेगा किसी भी कोर्स के ऊपर एक बार क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको सब्सक्रिप्शन वाला ये पेज दिख जाएगा। यहाँ पर आप पेड कोर्स पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपको ये सारा सब्सक्रिप्शन वाला प्लान दिख जाएगा। मैं कोशिश करूंगा डायरेक्टली इसी पेज की लिंक में आपको दूं सब्सक्रिप्शन वाले की। अगर आप स्टॉक में इन्वेस्टेड है, अगर आप स्टॉक में इन्वेस्ट करना इंटरेस्ट रखते हैं तो उसके लिए स्पेशली ये है, ठीक है। तो डायरेक्टली इस पेज का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो डायरेक्टली यहाँ पर आप आएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं तीनों प्लान। यहाँ पर तीन प्लान हमने रिसेंटली लॉन्च किए। एक है equity equity premium analysis for small investor, medium investor and large investor. तीनों टाइप के इन्वेस्टर के लिए हमने यहाँ पर कुछ प्लान्स लॉन्च किए, जहाँ पर सिंपल है मात्र महीने का थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके आप जो है एग्जैक्टली ट्रैक कर सकते हो कि मैं इसके अंदर आप ये जान सकते हो कि किस तरीके से मैं अपने लिए स्टॉक मैं अपने लिए जो स्टॉक सेलेक्ट करता हूँ उन स्टॉक का प्रीमियम एनालिसिस यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा ये सारे इसमें जो तीन टाइप के एनालिसिस, तीन टाइप का जो प्लान है, इन तीनों टाइप के अंदर में जाओगे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक वीडियो देखने को मिलेगा। हर एक के लिए एक अलग अलग वीडियो है, इस वीडियो को आप देख लीजिएगा और इसके डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स मैंने दे रखी है, तो ये डिटेल्स पढ़ लीजिए, तब आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली आपको क्या बेनिफिट्स यहाँ से रहने वाले हैं, किस तरीके से आप मेरे एनालिसिस को देख सकते हो और मेरे पोर्टफोलियो को ट्रैक कर सकते हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पर है। और मात्र सिक्स डबल नाइन पे करके आप जो इसे ज्वाइन कर सकते हो। तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए एक बार आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए एंड डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर आपको मिल जाएंगे, वेबसाइट वेबसाइट की लिंक है, एप्लीकेशन की लिंक है, डायरेक्टली आप पेज पे जाइए, डिटेल एक बार पढ़िए, उसके बाद आप हमें कोई भी और एक्स्ट्रा जानकारी चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप पे कॉल करके कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी डायरेक्टली सिंपली बाय बाय कर, बाय कर सकते हैं वेबसाइट पे जाके एंड आप जो है सारी चीज़ें फैसिलिटी यहाँ पर ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर यहाँ पर बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात की जाए वो है पेट्रोनेट एलएनजी। इस स्टॉक की बात की जाए तो स्टॉक में देखोगे काफ़ी लंबे समय से स्टॉक जो है डाउन ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में नहीं, लॉन्ग टर्म में तो अप ट्रेंड में चल रहा है। करंट लेवल पर देखें तो करेक्शन हमको देखने को मिल रहा है। ठीक है, करेक्शन के बाद अगर स्टॉक में अब अगर breakout होता है, एक अच्छा मोमेंटम हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो सिंपल चीज़ है, स्टॉक के स्टॉक का नाम आप चेक कर सकते हो, पेट्रोनेट एलएनजी स्टॉक एंड अपने वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो। और कहीं ना कहीं ये प्राइस अगर निकलता है तीन सौ सैंतीस से 340 की रेंज, ठीक है, तीन सौ सैंतीस से 340 की रेंज अगर ब्रेक करके प्राइस निकालता है तो एक अच्छा मोमेंटम इसके ऊपर हमको देखने को मिल सकता है, एक अच्छा breakout यहाँ पर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो सिंपल चीज़ है। और स्टॉप लॉस हमको काफ़ी ज़्यादा छोटा लेके चलना है स्टॉक। अगर ये breakout होता है और breakout होने के बाद अगर ये breakout फेल हो रहा है तो कहीं ना कहीं ये लेवल रहेगा हमारा कहीं ना कहीं छोटा एसएल लेने के लिए। बड़ा एसएल अगर चाहते हैं तो फिर ये रहेगा, बाकी छोटा एसएल इस रेंज में लगभग 323 की रेंज में हम यहाँ पर प्लान कर सकते हैं अपने ट्रेड के लिए। ठीक है, मैं अपने ट्रेड के लिए प्लान करूँगा तो यहाँ पर बिल्कुल छोटा स्टॉप लॉस के साथ काम करेंगे। ठीक है, उसके अलावा फिर कहीं ना कहीं ऊपर में जो रेंज हमको दिख रही है, अगर स्टॉक में यहाँ पे मोमेंटम आना शुरू होता है, breakout होता है, तो कहीं ना कहीं जो जो हमारा प्लान है, जो हमारे एनालिसिस के हिसाब से दिखता है, तो कहीं ना कहीं हमको तीन सौ चौरासी से पिचासी की रेंज हमको दिखाई देती है स्टॉक के अंदर। एंड अगर ये मोमेंटम तीन सौ के ऊपर भी कंटिन्यू होता है तो कहीं ना कहीं फिर आने वाले टाइम पर हमको ये 430 तक का भी हमको ये टारगेट आने वाले टाइम पर दे सकता है, ठीक है। ये जस्ट मेरा अपना ओपिनियन है, अपना एनालिसिस है। आप अगर ट्रेड कर रहे हो तो अपना एनालिसिस जरूर कीजिएगा और अपने रिस्क के हिसाब से अपने financial फाइनेंशियल जो एडवाइजर है उनसे कंसर्न करके फिर ट्रेड कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, आपकी अपनी रिस्क है, ठीक है। मुझे क्या लगता है, मुझे क्या दिखाई देता है मार्केट के अंदर, मैं अपना एनालिसिस, अपना ओपिनियन, अपना व्यू आप लोगों के साथ यहाँ पर मैं शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ तक कहीं ना कहीं मार्केट पहुँचता है तो कहीं ना कहीं लगभग सत्ताईस परसेंट का टारगेट हम स्टॉक के अंदर लेके चल रहे हैं with the very small stop loss, मात्र चौदह पॉइंट का स्टॉप लॉस, चार परसेंट के स्टॉप लॉस के साथ हम काम कर रहे हैं with the six point five risk to reward ratio के साथ में, which is fantastic. Next stock की बात की जाए, लास्ट स्टॉक जो कि मैंने लास्ट हफ्ते भी आपको दिया था और फिर से मैं एनालिसिस यहाँ पर, एनालिसिस तो ऑलरेडी मैंने बता के रखा है लास्ट हफ्ते के अंदर। स्टॉक का नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज। स्टॉक को देखा जाए तो टॉप लेवल से लगभग पच्चीस परसेंट का करेक्शन मार्केट ऑलरेडी कर चुका है और कहीं ना कहीं अब यहाँ से रिकवरी होते हुए नजर आ रही है, ठीक है। तो अभी लास्ट हफ्ते भी दिया था लेकिन breakout हमको देखने को नहीं मिला। अब अब, अब अगर ये तेरह सौ के ऊपर निकलना स्टार्ट करती है प्राइस तो कहीं ना कहीं breakout हमको देखने को मिलेगा और ये अगर ब्रेक करके निकलेगा तो एक अच्छा मोमेंटम ये कंटिन्यू कर सकता है with the very small stop loss. बारह सौ के आसपास हम बारह सौ पंद्रह से लगाकर बारह सौ की रेंज हम देख के चल रहे हैं। ये स्टॉप लॉस प्लान है, इसके नीचे निकलता है तो स्टॉप लॉस जाएगा, अदरवाइज ऊपर में जो हम दो बड़े रेजिस्टेंस हमको दिखाई देते हैं, एक तो है सोलह सौ की रेंज, इसके ऊपर अगर निकल जाता है तो फिर कहीं ना कहीं दो हज़ार का नेक्स्ट बड़ा रेजिस्टेंस हमको दिखाई देगा। तो वहाँ तक अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये पचास परसेंट का टारगेट हम इसमें लेके चल सकते हैं with the very small stop loss. तो I hope कि आपको चीज़ें क्लियर है किस तरीके से हमको चीज़ें प्लान करनी है, मैंने सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन किया है। एंड दोस्तों अगर आप ये अगर आप अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है तो बिल्कुल भी आप ये इक्विटी वाला प्लान बिल्कुल भी मिस मत कीजिए, जहां पर आपको प्रीमियम एनालिसिस मिलने वाला है। मैं जिन स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करता हूँ वो सारे स्टॉक का एनालिसिस एंड मेरा खुद का पोर्टफोलियो, मुझे कितना प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है, ये सब कुछ आप वहाँ पर जान पाएंगे। सो बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा एंड उसे जरूर चेकआउट कीजिए। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमें कनेक्ट कीजिए व्हाट्सएप पर या कॉल कीजिए डायरेक्टली। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगले वीडियो के अंदर।